नमस्कार दोस्तों, जब भी मैं वीडियो बनाता था गवर्नमेंट बॉन्ड से रिलेटेड या फिर government securities कह लीजिए आप, तो कई कुछ लोगों के क्वेश्चन आते थे कि सर ये जो government bonds हैं वो कैसे खरीद सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा शेयर मार्केट पर अगर आपको किसी कंपनी का शेयर खरीदना है तो बहुत ही आसान है आजकल के डेट में, तो मोबाइल फोन के थ्रू एप्लीकेशन के माध्यम से आप डीमैट अकाउंट खुलवाइए और तुरंत आप ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दीजिए, शेयर खरीद सकते हैं। लेकिन गवर्नमेंट बॉन्ड के केस में ऐसा नहीं था। ये बेसिकली क्या होता था, ज्यादातर जो म्यूचुअल फंड्स हो गए, जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं या फिर जो बैंक्स हो गए, उन्हीं को एक्सेस था कि ये गवर्नमेंट बॉन्ड को खरीद सकते हैं। लेकिन फाइनली फरवरी के महीने में इसी साल RBI ने डिसाइड किया था कि ये जो फैसिलिटी है रिटेल निवेशक के लिए, हमारे जैसे जो हम छोटा बहुत निवेश करते हैं, तो उनके लिए फैसिलिटी खोली जाए और गवर्नमेंट बॉन्ड को हम लोग भी खरीद सकें। ये बेसिक जो डिसीजन है इसलिए लिया गया था, इसका एक सबसे बड़ा कारण था कि जो सरकार है इस बार बड़ी मात्रा में करीब 12 लाख करोड़ रुपए बोरो करने वाली है, तो इसके लिए जरूरी था कि रिटेल पार्टिसिपेशन भी यहां पर बढ़े। इसी को लेकर अब रिसेंटली यहां पर क्या हुआ है कि कुछ गाइडलाइंस वगैरह जारी की गई हैं RBI के द्वारा, और इसी के तहत एक स्कीम लाया गया है जिसका नाम दिया गया है retail direct scheme. तो इसी को हम समझेंगे कि एग्जैक्टली है क्या ये, ये वर्क कैसे करेगा, अगर आप खरीदना चाहते हो तो कैसे कर सकते हैं। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, सभी जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहले हम देखेंगे कि इसकी चर्चा क्यों हो रही है। देखिए, RBI ने फरवरी के महीने में, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि ये प्रॉमिस किया था कि जो government bonds हैं वो स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए भी लाया जाएगा, और इसी को लेकर इसी हफ्ते की बात है जो पिछला हफ्ता गया है, इसमें RBI ने जो, जो आपका रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इससे रिलेटेड, ताकि जो retail investors हैं हमारे जैसे, वो इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकें, गवर्नमेंट बॉन्ड को खरीद सकें, इसीलिए कुछ यहां पर जो गाइडलाइंस हैं उसको अनवील किया। तो इस स्कीम का नाम ध्यान रखिएगा, retail direct scheme, जो कि RBI के द्वारा लाया गया, और ये आप देख भी सकते हो कि इसके बारे में जानकारी दिया गया, allowing retail investors to open gilt accounts with RBI. तो इसको समझते हैं कि एग्जैक्टली है क्या ये retail direct scheme क्या है। इसमें क्या होगा, जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं हमारे जैसे, आप जैसे लोग, ये एक अकाउंट ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली विथ RBI. आ रहा है समझ में? Retail direct gilt अकाउंट, ये अकाउंट जो है RBI के साथ आप ओपन कर सकते हो ताकि गवर्नमेंट बॉन्ड को आप परचेस कर सको। अब गवर्नमेंट बॉन्ड में मैं बार-बार नहीं जाऊंगा, बहुत ही सिंपल होता है, सरकार जो है वो भी पैसा बोरो करती है, तो ये RBI के माध्यम से किया जाता है। RBI यहां पर सिक्योरिटीज इशू करती है, आप उसको खरीद सकते हो और पैसा दे सकते हो, और उसके बदले हर महीने आपको कुछ जो फिक्स्ड इंटरेस्ट है वो मिलता रहेगा, इसी को बॉन्ड कहा जाता है। तो इसके तहत क्या होगा, एक तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट बॉन्ड जारी करती है वो आप खरीद सकते हो, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा भी उन, उनको भी जरूरत पड़ती है तो उनके भी बॉन्ड आप खरीद पाओगे, और साथ ही साथ आपने गोल्ड बॉन्ड के बारे में सुना होगा, वो भी आप इस अकाउंट से खरीद सकते हैं। तो ये तीन चीजें खरीद सकते हैं, आपको ध्यान रखना है। अब इसमें होता क्या है कि ये जो बॉन्ड आप खरीदोगे इसको मैच्योरिटी तक भी आप रख सकते हैं। ज्यादातर क्या होता है, जो गवर्नमेंट है वो 10 साल के लिए, बीस साल, 30 साल के लिए बॉन्ड जारी करती है। तो 30 साल के लिए भी अगर आप होल्ड करना चाहते हो, अगर आपकी प्लानिंग है रिटायरमेंट तक आप इस बॉन्ड को अपने पास रखो, तब तक भी आप कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा एक इन्वेस्टमेंट का साधन होता है और इसमें आपको रेगुलर इंटरेस्ट भी मिलता रहता है। लेकिन अगर आप चाहते हो पहले भी बेचना तो आप सेकेंडरी मार्केट में बेच सकते हैं। देखिए, कोई भी चीज जब पहली बार दी जाती है उसको हम प्राइमरी मार्केट में काउंट करते हैं। तो सरकार पहली बार अगर ये बॉन्ड जारी करेगी तो ये आपका प्राइमरी मार्केट में आएगा। फिर अगर आप इसको बेचना चाहते हो, मतलब ये 30 साल का आपने बॉन्ड लिया था लेकिन आपको 5 साल में ही पैसे की जरूरत पड़ गई, तो आप इसको सेकेंडरी मार्केट में भी बेच सकते हैं। जिस प्रकार से शेयर्स की बाइंग एंड सेलिंग होती है उसी प्रकार से bonds की भी बाइंग एंड सेलिंग होती रहेगी। और इसमें सबसे खास बात यह होता है क्योंकि government बॉन्ड है तो इसमें रिस्क बहुत ही कम होता है, रिस्क ऑलमोस्ट नील होता है, मतलब आपका पैसा डूबेगा नहीं, जो भी आपने पैसा निवेश किया है वो आपको रिटर्न में मिलता रहेगा। लेकिन इसकी वजह से होता क्या है कि जो रिटर्न है वो भी कोई बहुत ज्यादा नहीं होता, एक लिमिटेड अमाउंट में होता है, फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है। तो ये स्कीम वर्क कैसे करेगा, इसमें आपको क्या करना है, ऑनलाइन रजिस्टर करना है। यहां पर जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, पैन कार्ड और जो भी वैलिड डॉक्यूमेंट है, जो नो योर कस्टमर केवाईसी फॉर्म आपको फिल करना होगा। इसके अलावा जो एनआरआईज है, मैं बता दूं कि वो भी कर सकते हैं, बस उनको ये जो रेगुलेशन है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 का वो भी फॉलो करना होगा। साथ ही साथ अगर आप इंडिविजुअल या फिर ज्वाइंटली ओपन करना चाहते हैं वो भी किया जा सकता है। तो आपको RBI के साथ ऑनलाइन ये अकाउंट खोलना होगा और इस अकाउंट का क्या नाम होगा, retail direct gilt अकाउंट, ठीक है। Retail direct gilt अकाउंट जो है वो RBI के साथ ओपन होगा। एक बार जब ओपन हो गया तो एसएमएस के माध्यम से आपको कन्वे कर दिया जाएगा जो भी उस अकाउंट के बारे में जानकारी है। ये भी चीज मैं आपको बता दूं कि कोई भी फी यहां पर चार्ज नहीं होगा अकाउंट खोलने के लिए। और जब भी जो सरकार है या RBI है government बॉन्ड जारी करेगी तो आप एक बिडिंग कर सकते हो, एक बिड कर सकते हो। जैसे आईपीओ निकलता है ना, अभी रिसेंटली कौन सा आईपीओ आया था, ये जोमेटो वाला आईपीओ, तो इसमें भी आप निवेश करोगे तो एक बार आप बिडिंग कर सकते हो इसकी, एक ही बार, मतलब एक पर्टिकुलर लॉट में आप एक बार बिडिंग कर सकते हो, फिर दूसरी बार जब आएगा तब भी आप बिडिंग कर सकते हैं। पेमेंट वगैरह सब ऑनलाइन हो जाएगा। और जो भी सिक्योरिटीज अगर आपको अलॉट होता है तो इसमें भी क्या होता है कि सपोज अगर सरकार ने दस करोड़ के बॉन्ड जारी किए और यहाँ पर लोगों के द्वारा डिमांड आ गई पचास करोड़ की, पचास करोड़ लोग निवेश करने के लिए तैयार हैं, तो जाहिर सी बात है सबको तो ये मिल नहीं सकता दस करोड़। तो यहाँ पर अगेन जो प्रोसेस होता है उसको फॉलो करके आ, कुछ चुनिंदा लोगों को दिया जाएगा और जो जिसको भी मिलेगा ये उनके आरडीजी जो अकाउंट है, retail direct gilt अकाउंट, उसके अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये जो भी स्कीम है दोस्तों, इसके बारे में जो गाइडलाइंस थी वो मैंने आपको बता दिया है जो RBI ने बोला था। लेकिन ये कब से शुरुआत होगा, हो सकता है दो महीने बाद, चार महीने बाद, जब भी RBI इसकी शुरुआत करेगी उसके बारे में कमेंसमेंट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। लेकिन क्वेश्चन यहां पर यह आता है कि ये इन्वेस्टर्स को बेनिफिट क्या मिलेगा। देखिए यहां पर सबसे पहली चीज है कि आपको एक नया साधन मिल जाएगा इन्वेस्ट करने के लिए। अभी तक जैसा मैं आपको बता रहा था retail investors के लिए साधन नहीं था, आप निवेश नहीं कर पाते थे डायरेक्ट, लेकिन आपके पास ये एक ऑप्शन आ गया है। तो यहां पर एक तो क्या होगा, इंटरेस्ट मिलता रहेगा। सपोज कोई बॉन्ड में आपने दस हजार रुपए लगाया और दस हजार रुपए पे सरकार ने कहा कि हम सिक्स परसेंट इंटरेस्ट आपको देते रहेंगे, तो ये सिक्स परसेंट आपको फिक्स मिलता ही रहेगा जब तक आप उस बॉन्ड को ना बेच दो सेकेंडरी मार्केट में, या फिर जब आप दस साल के लिए, तीस साल के लिए, जब भी ये मैच्योर होगा तब तक आप रख सकते हो। हर बार आपको सिक्स परसेंट मिलेगा नो मैटर वॉट, ठीक है। तो ये तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ आपको पता होगा मैंने कई वीडियोस बनाए हैं जहां पर आपसे चर्चा की है कि सेकेंडरी मार्केट में क्या होता है, बॉन्ड के जो यील्ड है, जो इंटरेस्ट है वो ऊपर नीचे होता रहता है। देखिए जो बॉन्ड खरीदा है उसको तो वो इंटरेस्ट मिलेगा सिक्स परसेंट, लेकिन क्या होता है कि सेकेंडरी मार्केट में कुछ लोग बॉन्ड बेच देते हैं, कुछ लोग खरीद लेते हैं, तो डिमांड सप्लाई को देखते हुए जो यील्ड है, जो इंटरेस्ट है वो ऊपर नीचे होता रहता है। तो सपोज मैं कहता हूं बॉन्ड का यील्ड जो है वो ऊपर जा रहा है, तो उस केस में जो बॉन्ड का प्राइस है, सपोज दस हजार का बॉन्ड था, उसका प्राइस नीचे हो जाता है। देखो इसके बारे में मैं अभी डिटेल में नहीं जाऊंगा, वो ऑलरेडी वीडियोस अवेलेबल हैं, आप चाहो तो आप bond yield study I Q search करना, सब कुछ आपको मिल जाएगा, दो तीन वीडियोस मेरे बने हुए हैं, वो देख लेना आप। तो यहां पर क्या होता है कि बॉन्ड यील्ड ऊपर जाता है तो बॉन्ड का प्राइस नीचे आ जाता है। तो अगर आप उस समय बेचते हो बॉन्ड को तो आपको लॉस होगा ना, क्योंकि बॉन्ड का प्राइस सपोज दस हजार से साढ़े नौ हजार आ गया, तो कैपिटल लॉस हो गया आपको। लेकिन वही कई बार होता है कि बॉन्ड यील्ड नीचे जाता है तो बॉन्ड के प्राइस क्या होते हैं, ऊपर चले जाते हैं। तो इस केस में बॉन्ड का प्राइस ऊपर गया, मतलब दस हजार से सपोज बॉन्ड का प्राइस हो गया ग्यारह हजार रुपए, तो यहां पर आपको फायदा मिलता है, तो कैपिटल गेन भी होता है, इंटरेस्ट तो मिलेगा ही। अगर बाई चांस आपका बॉन्ड का प्राइस ऊपर गया और आप उसको बेच देते हो पहले, तो कैपिटल गेन भी होता है इसमें। और इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज यह है कि जो लोग रिटायरमेंट के ऊपर फोकस करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा साधन है ये। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम फिक्स्ड डिपॉजिट की बात करें तो आपको पता होगा जिन्होंने भी फिक्स्ड डिपॉजिट वगैरह किया है वो मैक्सिमम आपको दस साल का ही मिलता है। सपोज फोर परसेंट, फाइव परसेंट मान के चलो, सपोज फाइव परसेंट या सिक्स परसेंट, ठीक है, ये इंटरेस्ट रेट पर आपने दस साल का फिक्स डिपॉजिट कर दिया, लेकिन दस साल के बाद आपको वापस से निवेश करना पड़ेगा। हो सकता है कि उस समय फिक्स डिपॉजिट आपको छह परसेंट ना देकर सिर्फ चार ही परसेंट मिल रहा हो, तो ये रिस्क होता है ना फिक्स डिपॉजिट में कि आप बहुत लंबे समय तीस साल के लिए निवेश नहीं कर सकते। लेकिन यहां पर तो अगर आपने तीस साल के बॉन्ड में सिक्स परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर लगा दिया पैसा, तो आपको तीस साल तक छह छह परसेंट मिलता रहेगा, नो मैटर अगर फ्यूचर में कुछ भी हालात होती है इकोनॉमी की। तो ये एक बहुत ही अच्छा रिटायरमेंट के लिए स्पेशली बोला जाता है। अब देखिए इसमें रिस्क क्या है, रिस्क ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि बॉन्ड का प्राइस अगर नीचे गया और उस समय अगर आपको पैसे की जरूरत पड़ी और आपने बेचा तो आपको लॉस होगा, तो ये थोड़ा सा रिस्क है। तो ज्यादातर यही कहा जाता है कि जो रिटायरमेंट के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं ना, उनको इसके अंदर निवेश कर सकते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा है, जिनको अभी पैसे का अचानक से जरूरत नहीं पड़ता है, तीस साल के पर्सपेक्टिव से या आप कर सकते हो। या फिर बाकी के लोग यहां पर म्यूचुअल फंड के माध्यम से गवर्नमेंट सिक्योरिटी, मतलब आप म्यूचुअल फंड आपने देखा होगा इक्विटी वाले होते हैं, डेट वाले होते हैं, तो जो, जो म्यूचुअल फंड जहां पर government securities में निवेश करते हैं उस वाले म्यूचुअल फंड में भी आप निवेश कर सकते हो। लेकिन डायरेक्टली अब आप, आप यहां पर निवेश करोगे तो इससे फायदा यह होगा कि जो म्यूचुअल फंड के चार्जेस होते हैं, एक्सपेंस रेशियो जिसको कहा जाता है, वो आपका नहीं लगेगा। और साथ ही साथ मैं आपको यह बता दूं कि जब आप फुल टाइम तक अपना गवर्नमेंट सिक्योरिटी रखते हो मैच्योरिटी तक, तब आपके ऊपर किसी प्रकार का कैपिटल गेन टैक्स नहीं लगता है। मैं बता दूं, सपोज मैं कहता हूं बीस साल का आपने, अ, जो है लिया, कोई बॉन्ड लिया और बीस साल तक अगर आप रखे, जो भी आपको उसमें बेनिफिट होगा, जो भी इंटरेस्ट, जो भी कुछ मिला आपको, उसमें आपको कोई टैक्स चार्ज नहीं होगा। लेकिन अगर आपने उसको पांच साल में ही बेच दिया तो उस केस में क्या होता है कि इन, इनकम टैक्स लगता है, जो मार्जिनल टैक्स है, प्लस कैपिटल गेन अगर हुआ तो उस पर दस परसेंट चार्ज लगेगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और बाकी भी कुछ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है, आप चाहो तो यहां पर देख सकते हो, अलग-अलग लिखा हुआ है। जैसे कि एसबीआई का फिक्स डिपॉजिट पर देखिए आप देख सकते हो कि इतना आपको इंटरेस्ट मिलता है, ये ब्लू कलर में। लेकिन जैसे जैसे लंबे समय के लिए अगर आप देखोगे पांच साल और उसके ऊपर, तो government bonds आपको काफी हद तक फायदा देता है।
तो गवर्नमेंट बॉन्ड एक बहुत ही अच्छा निवेश का माध्यम है, लेकिन ध्यान रखना है रिटेल की अगर हम बात करें तो अगर आप लंबे समय के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तो एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग Retail Direct Scheme जो कि rbi के द्वारा लाया गया है। रिटेल निवेशकों के लिए एक दरवाजा खुल गया है नए इन्वेस्टमेंट के लिए। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। आपको पता है कि जो rbi है मॉनेटरी पॉलिसी अपनाती है उसमें क्वांटिटेटिव कंट्रोल मेजर्स होते हैं और क्वालिटेटिव कंट्रोल मेजर होते हैं। तो आपको बताना है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा क्वालिटेटिव कंट्रोल मेजर है जो कि rbi के द्वारा लिया जाता है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेफिनेटली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, सभी कुछ आपको वहां पर जानकारी मिल जाएगी। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.